नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज जो है कैबिनेट की बैठक जो है हुई है 27 मई 2020 को। तो क्या बड़े फैसले जो है आज की कैबिनेट में अभी तक लिए गए हैं, उसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर जो है एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन जो है सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। देख सकते हैं आप, कैबिनेट बैठक, अंशकालिक जलवाहकों को बड़ी राहत, पद भरने और अटल भर्ती योजना को मंजूरी। तो अमर उजाला नेटवर्क शिमला द्वारा यह जो है 27 मई 2020 को 3:25 पर अपडेट डाला गया है कि अंशकालिक जल जलवाहकों के लिए जो है बड़ी राहत जो है सरकार द्वारा दी गई है और सरकारी पदों पर भर्ती भी होगी, अटल वर्दी योजना को भी मंजूरी मिली है। तो हिमाचल मंत्रिमंडल की जो बैठक बुधवार को सीएम जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में सचिवालय में हुई। मंत्रिमंडल की बैठक में कई अहम फैसले जो लिए गए। मंत्रिमंडल की बैठक में अंशकालिक जलवाहकों को बड़ी राहत दी गई। अंशकालिक जलवाहक अब तेरह साल की बज सॉरी चौदह साल की बजाय जो है तेरह साल में नियमित जो है वो रेगुलर जो है कर दिए जाएंगे। उसके बाद बताया गया है कि सामाजिक न्याय एवं अधिकार अधिकारिता विभाग में सांख्यिकी सहायकों के जो है 10 पद भरे जाने को भी मंत्रिमंडल ने जो है स्वीकृति प्रदान की है। तो अधिकारिता विभाग में जो है सांख्यिकी सहायकों के जो है 10 पदों को भरने की मंजूरी भी मंत्रिमंडल की बैठक में दी गई है। और साथ में ही अटल वर्दी योजना के तहत वर्ष 2019 और 20 की वर्दी खरीद खरीद को भी कैबिनेट ने मंजूरी प्रदान की। मंत्रिमंडल की बैठक में टास्क फोर्स के प्रमुख अतिरिक्त मुख्य सचिव राम सुभग सिंह ने ज़्यादा आर्थिक गतिविधियों को शुरू करने के बारे में प्रेजेंटेशन दी। कैबिनेट ने हिमाचल प्रदेश में कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते मामलों पर जो है चिंता जताई है। तो स्कूल जो है वो लगने वाले हैं या नहीं, इस पर अभी तक कोई जो है अपडेट नोटिफिकेशन नहीं आया है। हो सकता है 5 बजे के बाद आए। जैसे ही कोई अपडेट आता है तो उसके ऊपर भी जो है मैं आपको नोटिफिकेशन आप तक पहुँचाऊँगा। अगर आपने अभी तक Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए, और वीडियो को लाइक कर दें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।